हाई गाईज नमस्कारम कैसे हैं आप लोग आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सदुरू अमार देखिए एक आपदा आ रही है पिछले 26-27 सालों से हम इस पर काम कर रहे हैं भारत के एक करोड बच्चों को प्रधान मंतरी को लिखना चाहिए हमें 7.8 अरब ब्रैंड हाई गाईज नमस्कारम कैसे हैं आप लोग आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सद्यू एक बढ़ा है में हिंदी में भी नोगा और हंदि इंगी में भी सद्ध्गुरू से पूछूँगा सद्ध्गुरू ओविसली इंग्लिशनांसर करेंगे हम रिक्ष्ट करेंगे उनसे की बीच में अगर वो हिंदी में भी कुछ बोल सकें, so welcome सद्गुरू, thank you for your time, नमस्कारू सद्गुरू, how are you? बिलकुल ऐसा तो सद्गुरू, पहला सवाल आदित्या का है, वो लकनों से हैं वो पुछते हैं, हाँ, हम सब safe soil आंदोलन का हिस्सा है, लेकिन safe soil movement है क्या, अगर brief में, sunshape में इसको समझाना हो, क्योंकि लोग हम से पूछेंगे, हमारे परिवार वाले पूछेंगे, दोस्त हम से पूछेंगे, तो sunshape में इस आंदोलन को कैसे समझाएं? दुरभागे से, लोगों का focus कई सारी चीज़ों पर चला गया है लेकिन सारे जीव, तमाम बातों के बावजूद, चाहे वो जीवन जल में हो, समुद्र में हो, या यहां चल रहा हो, सूक्ष्म जीव, कीडे, पक्षी, जानवर, पेड़ पौधे, सब कुछ मिटी से पैदा हुएं, इसमें कोई शक नहीं है, अब, आज ये प्रमानित बात है, हर जिम्मेदार वैज्ञानी के कह रहा है, कि पहले ही, पचास फिस अदी टॉप सॉइल, जो जीवन का पोशन करती है, नश्ठ हो चुकी है, और भारत जैसे देश में, जहां, आम तोर पर अगर पानी हुआ, तो हम पूरे बारा महेंने खेती करेंगे, आदर जलवाईव वाले जीवाले ज्यादतर देश सिर्फ चार से चे महीने खेती करते हैं, तो खासकर यहां, भारत, अफरीका या दूसरे इलाकों में, और साथी यॉरोप और उतरी अमेरिका में भी मिट्टी का जबरदस नुकसान हुआ है भारत में 62 फी सदी मिट्टी आप जानते हैं काफी हद तक बंजर मानी जाती है तो एक तरह से पूरी दुनिया धीरे धीरे रेगिस्तान में बदल रही है और हर कहीं जलवायू परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग की खूप चर्चा होती है लेकिन इस पर कोई जोर नहीं है कि इसमें मिट्टी की क्या भूमिका है खुली जुती हुई मिट्टी और पक्की कर दी गई जमीन ये दोनों करीब 40 प्रतिशत ग्लोबल वार्मिंग और जलवायू परिवर्तन के लिए जिम्मेदार है तो मिट्टी को सुधारना ज़रूरी है, इसमें कोई सवाल नहीं है मिट्टी को ठीक करने का क्या मतलब है? बहुत आसान है आप रेत लेकर उसमें परियाप्त जैविक तत्व डालिए, तो मिट्टी बन जाती है अगर आप मिट्टी लेकर उससे सारे जैविक तत्व निकाल लें, तो वो रेत बन जाती है तो आप अपने आसपास रेत चाहते हैं या मिट्टी? यही सवाल है अगर आप जीवन चाहते हैं, तो आपको मिटी की ज़रूरत होगी तो ऐसा होने के लिए आपको क्या करना होगा मैं कुछ कर सकता हूँ, आप कुछ कर सकते हैं तो हमने अपनी जमीन को अच्छी तरह रखा है, ये बहुत जीवन थे कि अगली पीडि क्या करेगी, मुझे यकीन है कि ये लोग अच्छा करेंगे लेकिन हमें नहीं पता कि उनसे अगली पीडि क्या करेगी कोई guarantee नहीं है, मैं कहता हूँ, क्योंकि ऐसा पहले ही हो चुका है पिछली पीडियों ने इसे अच्छी तरह रखा था और हमारी पीडी ने उसे बर्बात कर दिया ऐसे भविश्य में भी ऐसी चीज़ें हो सकती है यही वज़ा है कि हम दुनिया भर में ये पॉलिसी या नीती बनाना चाह रहे है कि अगर आपकी अपनी जमीन है तो उस मिट्टी में कम से कम तीन से छेफी सदी जैविक तत्व होने चाहिए ये हर किसी की जिम्मेदारी है हमें ये करना होगा आप इसे सिफारिश की तरह ले सकते हैं या या निवारे हो सकता है जो हर जगा पर स्थिती की गंभीरता पर निर्भर करता है लेकिन ऐसा होना चाहिए तो अभी कॉंशियस प्लैनेट के बैनर तले मिट्टी बचाओ अभियान का मकसद ये नीतिगत बदलाव लाना है हर देश इसे अपने तरीके से कर सकता है हर क्षेत्र अपने तरीके से कोशिश कर सकता है हर अक्षान्शी इस्थिती, खेती की परंपराएं, आर्थिक परिस्थितियां ये सब तय करेंगी कि ये कैसे किया जाना है लेकिन ज़रूरी बात ये है कि आप कहीं भी हो आपकी मिट्टी में कम से कम 3-6% अदी जैविक तत्व होना चाहिए यही पूरा मिट्टी बचाओ अभियान है ये मेरे इसके लिए परवा करने की बात नहीं है हाँ आपको ज़रूर इसकी परवा करनी चाहिए लेकिन ज़रूरी बात ये पक्का करना है कि आने वाली पीड़ी के पास मिट्टी हो क्योंकि मिट्टी एक जीवितिकाई है कोई सामान नहीं तो आदित्या आपको अपना वीडियो मिल गया आप इसे काट कर अपने लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना यही है सेव सॉयल आंदोलन सद्गुरू, योगेश मुंबई से पूछते हैं कि क्या कोई ऐसी घटना थी जिसने आपर इतना असर डाला कि एक दिन आपने फैसला किया कि चलो अपनी मिट्टी बचाएं क्या हुआ था देखिए एक आपदा आ रही है पर ज्यादतर लोगों को तब पता चलेगा जब वो धमाके के साथ आएगी लेकिन अगर आप समवेदन शील हैं तो आप इसे अपने चारों तरफ होते वे देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि हमने अचानक से मिट्टी बचाओ अभियान के बारे में सोचा पिछले 26-27 सालों से हम इस पर काम कर रहे हैं देखिए मैं कोई वैग्यानिक नहीं हूँ नहीं पर्यावरन विशेश अग्य हूँ मैं कीडे की तरह हूँ लेकिन अगर आप मुझसे पूछें तो ये कीडा या इस मिट्टी का कोई भी कीडा इस मिट्टी के बारे में दुनिया के किसी भी वैग्यानिक से ज्यादा जानता है मेरा विश्वास कीजिए मैं उन सब के लिए पूरे सम्मान के साथ वो काफी काम कर रहे हैं लेकिन एक कीडा जब मिट्टी खराब होती है तो वो तुरन जान जाता है क्योंकि ये उसके जीवन को प्रभावित करता है तो ऐसे ही मैं कीडे की तरह हूँ यानि कि मैं इस धर्ती पर रेंग रहा हूँ बाकी लोग कहा है ओ वो एक हूँची जगा पर रहते हैं जो उनका दिमाग है मैं पृत्वी पर रहता हूँ इसलिए अगर मैं इस धर्ती पर कदम रखूँ तो मैं जान जाता हूँ कि मिट्टी उप जाओ है या नहीं मुझे उसे खोद कर देखने की ज़रूरत नहीं है अगर मैं सिर्फ उस पर पैर रखूँ तो मैं जान जाता हूँ क्योंकि ये पूरी चीज हमेशा स्पंदित होती रहती है आपका शरीर भी वो मिट्टी है जिस पर आप चलते हैं आप कैसे समविधन शील नहीं है क्योंकि आप एक तरह से अपने ही मनोवैग्यानिक नाटक में कुछ ज़्यादा ही खोए हुए है आपका नाटक, स्रिष्टी और स्रिष्टी के मूलभूत तत्वों से ज्यादा महतोपून होता जा रहा है ये जीवन का एक मूलभूत तत्व है ये मिटी, खासका टॉप सॉयल के उपरी 12-15 इंच इस धर्ती पर लगभग 87 फी सदी जीवों की बुनियात है लेकिन हम समवेदन शील नहीं है क्योंकि हमारा नाटक हमारे दिमाग में या हमारे फोन पर चलता रहता है सद्गुरू, अगला सवाल अरविंद पूछना चाहते हैं वो दिल्ली से हैं उनका कहना है दिल्ली वाला होने के नाते मुझे वायू प्रदूशन की जाधा चिंता है बेशक जल प्रदूशन भी एक समस्या है तो मेरे लिए वायू प्रदूशन और पानी का प्रदूशन समस्या है तो पहले मुझे ये देखना चाहिए या मुझे इस आंदोलन को फॉलो करना चाहिए और पहले मिट्टी की बात करनी चाहिए देखे चाहे आपको साफ पानी चाहिए या साफ हवा सबसे मूलभूत चीज मिट्टी है क्योंकि अगर आपको पानी चाहिए, तो ये महत्वपून है कि मिट्टी अच्छी हो क्योंकि पानी को रोक कर रखने के लिए कोई दूसरी जगा नहीं है अफसोस आज की पीडी सोचती है कि आप पानी को प्लास्टिक की बोतल, टंकी, बांध या जील या कुए में रोक कर रख सकते हैं नहीं, पानी को वहां नहीं होना चाहिए, पानी को मिट्टी में होना चाहिए पानी को रोक कर रखने की मिट्टी की क्षमता पूरी दुनिया की तमाम नदियों से 800 फी सदी जादा है तो पानी को मिट्टी में होना चाहिए, कहीं और नहीं लेकिन वो हर जगा है, क्योंकि हमें लगता है कि वो तभी उपयोगी है जब वो वहाँ हो, जहां हम उसे देख सकें, वो वहीं उपयोगी है क्योंकि मिट्टी में जल तत्व है, तभी पेड़ पन पे हैं, तभी हर चीज बढ़ रही है तभी आपका भूजा नुगरा है आधुनिक सेचाई का ये पूरा तरीका अपने आप में एक अधपका विचार है मैं आपको जंगल में घुमाने ले चलूँगा अगर आप अपनी उंगली से खोदें, किसी कुदाल से नहीं सिर्फ अपनी उंगली से, किसी भी मौसम में, वो नम होगी मिट्टी को ऐसा ही होना चाहिए वहाँ जैविक्तत्व 50 से 70-75 के बीच कहीं होता है खेर ये हम नहीं कर सकते अगर आप 3 से 6 फी सदी कर दें, मिट्टी समरिद रहेगी आप उसमें काफी फसलें उगा सकते हैं अगर आप वाकई समरिद मिट्टी चाहते हैं कम से कम 12 फी सदी अगर आप पा सकें तो आपको जमीन को सीचने के जरूरत नहीं है वो अपने आप उगेगा सद्गुरू ये सवाल बड़ा दिल्चस्प है ये एक 10 साल की बच्ची है इनका नाम है भवया, ये नाकपूर से हैं और वो कह रही है, सद्गुरू मैं आपकी सबसे छोटी fan हूँ वो सबसे छोटी कैसे कह सकती है वो ऐसा नहीं कह सकती खेर, बहुत बड़िया तो वो कहती है कि मैं इस आंदोलन का हिस्सा बनना तो चाहती हूँ लेकिन मैं बाइक नहीं चला सकती क्योंकि मैं चोटी हूँ और नहीं वीडियो बनाकर उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर सकती हूँ क्योंकि मेरे माता पिता मुझे ये करने नहीं देंगे तो मैं क्या कर सकती हूँ, अपने सहपाथियों, अपने स्टूडिंस, अपने फ्रेंड्स के साथ, मैं क्या कर सकती हूँ? इनके जैसे छोटे बच्चे बच्चियों के लिए, उनके पास बहुत महत्वपून काम हैं, इस अभियान का नाम मिट्टी बचाओ है, लेकिन सिर्फ बच्चों के लिए, मैं इस शब्द हमारी मिट्टी बचाओ का इस्तिमाल कर रहा हूँ, क्योंकि ये मिट्टी उनकी है, लेकिन हम उससे खत्म करते जा रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि हर बड़ा इंसान ये एहसास करे। इसलिए हमारी मिट्टी बचाओ। मैं चाहता हूँ कि भारत और दुनिया भर में कम से कम एक करोड़ बच्चे हर देश में अपनी आबादी के हिसाब से उस देश के प्रधानमंत्री या राष्टरपती को लिखें। इस देश में प्रधानमंत्री को लिखें। भारत के एक करोड़ बच्चों को प्रधानमंत्री को लिखना चाहिए। हमारी मिट्टी को बचाने के लिए कुछ कीजिए, हमें एक नीती चाहिए, आप क्या करेंगे, क्योंकि इस पीड़ी और भावी पीड़ी के सहयोग के बिना, कोई राजनेता, कोई बोल लॉंग टर्म निड़ना है, बोल लॉंग टर्म निवेश नहीं कर सकता, हर कोई सब कुछ शौट टर्म कर रहा है, क्योंकि लोग सिर्फ शौट टर्म चीज़ें चाहते हैं, तो मैं चाहता हूँ, और उसके दोस्त, और देश में उस उम्र के सभी लोग, और उनमें से एक करोड लोग, उसे प्रोचसाहित करने दीजे, जितनों को वो कर सकती है, उसे वो करने दीजे, लेकिन एक करोड बच्चों को प्रधान मंत्री को एक पत्र लिखना चाहिए, हम देखेंगे कि उसकी प्रक्रिया क्या है, वो कागस पर पत्र लिखें, अगर वो लिख कर मेल कर सकें, तो अच्छा है, एक करोड पत्रों को संभालने के लिए ये शायद प्रधान मंत्री का अफिज लैस ना हो, लेकिन उन्हें हर बच्चे की भावना और चिंता को समझना होगा. ऐसा नहीं है कि वो समझते नहीं. लेकिन इस आवाज के बिना कोई निर्वाचित सरकार, कोई लॉंग टर्म निर्णय नहीं ले सकती, क्योंकि संसाधन हमेशा कम होते हैं. अगर आपने जैसे लोग, भव्या जैसे बच्चे बोलें, कहें कि हम इस देश में लॉंग टर्म निवेश चाहते हैं. छिट पुट नहीं, तब ऐसा जरूर होगा. अगला सवाल नितिन का है, वो बैंगलोड से हैं. वो पूचते हैं, बलकि वो ये कह रहे हैं, कि इन दिनों, हर तीन में से एक वेक्ति जो इंटरनेट पर है, वो एक मोटिवेशनल स्पीकर की तरह है. सोचल मीडिया पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर हर जगे. अरे, हर दो साल में मैंने कुछ नया नहीं शुरू किया है, हर किसी को ये समझने दीजिए. सब कुछ जो हमने किया, वो सिर्फ एक जागरूग धरती या कॉंशेस प्लैनेट के लिए है. हाँ, चाहे आप इसे इनर इंजिनियरिंग कहें, लेकिन ये सचेतन इंसान बनाने क के लिए है, जो कॉंशेस प्लैनेट है. आप इसे प्रोजेक्ट ग्रीन हैं कह सकते हैं, वो इसी के लिए है. अब तक हमने कुछ 65 मिलियन पेड उगाए हैं, जो साड़े 6 करोड पेड हैं, जीवित पेड. फिर हमने नदी अभियान की बात की, ये कॉंशेस प्लैनेट के लि यही चीज तो किये, ये मत सोचिए कि हर दो साल में मैं कुछ अलग कर रहा हूँ. तो ये पूछ रहे हैं कि आपको क्या चीज प्रेरित करती है, क्या आप भी कुछ online वीडियो देखते हैं, motivation के लिए? देखिए, मैं कभी motivated या प्रेरित इंसान नहीं बनना चाहता, मैं कोई motivated इंसान नहीं हो, तो ये बहुत जरूरी है कि आप एक motivated इंसान नहीं हो, दुरभागे से लोग हमेशा सोचते हैं कि कोई आपको motivate करे, आपकी परिशानी क्या है, क्या आप जीवन नहीं है, मैं पूछता हूँ आप कौन है, कोई भी, नितिन या जो भी, आप क्या है, क्या दिल्ली वाले, बैंगलोर, तो आपकी पहचान छोटी चीजों से है, यही सारी समस्या है, आप फुटबॉल क्लब से, या शायद क्रिकेट क्लब, क्रिकेट टीम से जुड़े हैं, या आपकी पहचान अपने शहर से है, या अपने परिवार से, या जो भी बेवकूफाना योगिताएं आपके पास हैं, या वो ब्रैंड जो आप पहनते हैं, आप किसी चीज से अपनी पहचान जोड़ लेते हैं, बैंगलोर का ट्राफिक, मुझे नहीं लगता कि वो उससे पहचान जोड़ेंगे, वो उससे पहचान तोड़ना चाहेंगे, लेकिन मैं कह रहा सबसे पहले आपको ये समझना चाहिए, कि आप एक जीता जाकता जीवन हैं, सिर्फ यही चीज माने रखती है, कि आप अभी जीवित हैं, आप जीवित हैं, सिर्फ यही माने रखता है, बाकी सारी बकवास माने नहीं रखती, ठीक है? ये समाजिक्ता का एक हिस्सा है, हर किसी को एक खेल खेलना पड़ता है, हम समाज में रहते हैं, लेकिन आपको वो बनना नहीं है, अगर आप जीवन हैं, तो जीवन उलास्मा हैं, अपने आप में, आपको अपने दिल को धड़काने के लिए किसी की प्रेणा की ज़रूरत नह शायद आपको COVID हुआ हो, मुझे नहीं पता, आपको brain fog हुआ है, आपको उस fog को हटाने के लिए थोड़ी सी प्रेड़ना चाहिए, और अगर आप उस fog को हटा भी दें, तो दो घंटे बाद वो फिर से वापस आकर धुनला कर देता है, सबसे पहले अगर आप देखें, तो आपको जीवन से भरपूर होना चाहिए, अगर आप जीवन से भरपूर होना चाहिए, अगर आप जीवन से भरपूर हैं, तो आपको किसी की प्रेड़ना की जरूरत नहीं है, आप ठीक रहेंगे, आप क्या करेंगे, हर किसी को एकी चीज़ करने की जरूरत नहीं है, हर कोई अपनी योगिता और शायद समाज की जरूरत के हिसाब से काम करेगा लेकिन अभी लोग खुद को जीवन के रूप में अनुभव नहीं करते उनकी सारी कोशिश बस गुजर बसर के लिए है और दूसरी चीज है ज्यादा से ज्यादा इच्छाओं और सुखों की अंतहीन पूर्ती ठीक है आप जीवन बिताइए और 60-70 साल बाद पीछे मुड़ कर देखेगा कि क्या ये सार्थक था मैं चाहता हूँ कि आप ऐसा जीवन जीएं कि अगर आप अपनी मृत्य उश्रयय से पीछे मुड़ कर देखें तो आपको ये दिखे कि आपने अपना जीवन बढ़िया जिया किसी और की नजर में नहीं अपने अनुभव में आपने इसे अच्छे से जिया मुझे नहीं पता नितिन अब अनसब्सक्राइब करेगा उनको या मुझे नहीं पता लेकिन वो मुझे अनसब्सक्राइब करना चाते है नि नि उन motivational speakers को जिनको वो सुना करते थे ये उनके ऊपर है वो वो कर रहे हैं जो वो कर सकते हैं सद्गरू अगला सवाल श्वेता का है वो लखनों से हैं वो पूछती हैं अगर मौका मिले तो आप किस सेलिब्रिटी को या किस प्रसिद शक्सियत को चुनना चाहेंगे इस आंदोलन के लिए ब्रैंड अमबेस्डर क्या लगता है आपको कौन बन सकता है कोई नाम देखे अभी हम देख रहे हैं जितने संभव हों उतने लोग जुटाएं एक आसान संख्या के रूप में मैंने कहा कि कम से कम एक हजार मशूर सेलिब्रिटी और प्रभावशाली लोगों को इसमें होना चाहिए मेरे ख्याल से हम आसानी से 600 से 700 की संख्या तक पहुँच जाएंगे शायद हम 1000 या उससे ज्यादा तक पहुँच जाएं क्योंकि ये मेरा प्रोजेक नहीं है ये मेरा प्रोजेक नहीं है ये एक पीड़ी की जिम्मेदारी है मैं हर किसी को समझाना चाहता हूँ कि ये एक पीड़ी की जिम्मेदारी है ऐसा नहीं कि मैं ये करूँ आप ये करें ऐसा नहीं है मैं सिर्व ये कह रहा हूँ कि 21 मार्च से हर कोई आपको मुझे सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है हर कोई 100 दिन तक मिट्टी के बारे में बात कीजए अपने तरीकों से अपना रिसर्च कीजए अगर आप चाहें आप मदद चाहते हैं हम आपको धेर सारी सामगरी देंगे अगर आप खुद कर सकते हैं तो कीजए, ठीक है लेकिन अपना अभियान सौ दिन तक चलाइए मैतुपून बात ये है कि एक पीड़ी के रूप में इकठा होकर हम सब कहें कि हमें उस गलती की चिंता है जो हमने की है उसे कैसे ठीक करें मैतुपून चीज ये है कि इसे लॉग टर्म खुशाली के लिए नीती में शामिल होना चाहिए वरना मैं यहां कुछ कर रहा हूँ ये अच्छा है लेकिन ये कोई समाधान नहीं है तो हमें हजार ब्रैंड अमबैजडर चाहिए ठीक है? नहीं हजार नहीं हमें 7.8 अरब ब्रैंड अमबैजडर चाहिए क्योंकि हर वो इंसान जो सांस लेता है और इस धर्ती पर चलता है और इस मिटी का भूजण खाता है वो एक अमबैजडर है लेकिन जिन लोगों के पास एक फॉलोईंग है जिनका दुनिया में एक नाम और प्रसिधी है उनकी एक खास जिम्मेदारी है क्योंकि अगर आप अपनी लोगप्रियता का इस्तिमाल उन लोगों के कल्यान के लिए नहीं करते जो आपको फॉलो कर रहे थे तो इसका क्या मतलब है सद्गुरू अगला सवाल सूरत गुजरात से है नीरव पूछना चाहते है कि यह जो आपकी पहल है हर दिन तो वो पहला इंसान कौन था जिससे आपने संपर्क किया जब इस पहल की शुरुवात की गए यह किसी क्षण जैसा नहीं है जो ऐसे ही आगे मैं कह रहा हूँ मैं 30 साल से इस पर काम कर रहा हूँ तो कौन पहला इंसान है एसी कोई चीज नहीं है क्योंकि चाहे मैं उसके बारे में बोलूँ या नहीं मनुश्यों का चेतन होना हमेशा मेरा काम उसी के बारे में रहा है अगर आप सच में चेतन हो जाते हैं लोग नहीं समझते कि चेतनता क्या है चेतनता का मतलब यह है कि अगर आपके विचार और भावनाएं, यादों की एक मात्रा से काम कर रहे हैं, जिसे आप यादें कहते हैं, उसकी एक सीमा होती है, आपके भौतिक्ता की एक सीमा है और आपके विचार और भामना हैं मानसिक धांचे की एक सीमा है शरीर एक तरह की बुद्धिमत्ता है मन दूसरी तरह की बुद्धिमत्ता है शरीर के सिर्फ इतनी सीमा है मन की शायद उतनी सीमा हो लेकिन फिर भी उसकी सीमा है चेतन्ता यानि ये बुद्धिमत्ता का एक और आयाम है कुछ लोगों को ये शब्द पसंद आते हैं इसलिए मैं तीन बार कहता हूँ आयाम, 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 ठीक है? उन सबी लोगों के लिए मैं बस उनकी मदद कर रहा हूँ तो बुद्धिमत्ता का एक और आयाम है जो आपकी यादों के वश में नहीं होता यानि कि ये असीम है तो अगर आप बुद्धिमत्ता के इस आयाम को चूते हैं तो मुझे आपको बताना नहीं पड़ेगा कि यहां क्या सही है और क्या गलत अगर आप यहां खड़े होकर सांस लेते हैं आप जान जाएंगे कि यहां क्या हो रहा है आपको किसी की बात सुनने की जरूरत नहीं है तो सारा काम उसी बारे में है ऐसा नहीं है कि मैंने आज बोलना शुरू किया है अगर वो उस पहले प्रोग्राइम के बारे में जानना चाहते हैं, जब मैंने बोलना शुरू किया था, मैंने साथ लोगों से शुरुवात की थी, मेरे साथ विध्यारती थे मैं आधे शेहर को जानता था, हर कोई मेरा दोस्त था लेकिन डेड़ साल तक कुछ ना करने के बाद, मैं एक बिजनेस बनाने में और कुछ-कुछ करने में बहुत व्यस्त था अचानक मैं काम से पीछे हट गया, बस देश भर में बिना किसी मकसद के घूमता रहा और जब मैं वापस आया, तो मैंने फैसला किया कि मैं वो साज़ा करूँगा जो मेरे साथ हो रहा है मैंने लोगों को एन्रोल करने की कोशिश की, कोई आना ही नहीं चाता अचानक उन्हें लगता है कि मैं खतरनाख हूँ, मैंने खुद से बिजनस खड़ा किया था मुझे किसी को कोई पैसे नहीं चुकाने थे, लेकिन मैंने बस अपना बिजनस बंद कर दिया और किसी और को सौप दिया बस यूँ ही, तो उन्हें लगता है कि मैं खतरनाख हूँ तो बहुत मनाने के बाद सिर्फ साथ लोग आए, मैं उन साथ लोगों का आभारी हूँ, क्योंकि पहली बार मैंने पाया कि मैं वाकई में कुछ सिखा सकता हूँ, तब तक कोई मुझे कुछ नहीं सिखा सका था, नहीं मैंने कभी किसी को कुछ सिखानी की कोशिश की थी तो अचानक मुझे एसास हुआ कि मुझे वाकई अपने साथ हो रही चीजों को व्यक्त करने के लिए शब्द मिल सकते हैं तो उसे चार दिन दो-दो घंटे का होना था लेकिन हर दिन वो चार घंटे, पांच घंटे तक खेंज गया और जब चौथा दिन आया, तो उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छा है, क्या हम एक और दिन बढ़ा सकते हैं हमने एक और दिन किया, तो वो च्छे दिन का हो गया समय की बंदिश के बिना बस चार-पांच घंटे रोज चला जाता था तो उसके बाद हमने पीछे मुड़कर नहीं देखा मैं जान गया कि मेरे पास अपनी भीतरी स्थिती को बयान करने के लिए शब्द थे तब ही से मैंने बोलना शुरू किया तब से इच वन रीच वन हो रहा है अगला सवाल सुंदरम पूछना चाहरे हैं पुने से सुंदरम को तमिल नाडू में होना चाहिए चन्नाई में होना चाहिए वो पुने में क्यों है वो हर जगा चले जाते हैं सद्गरू वो कहते हैं कि सिर्फ किसान ही हैं जो मिट्टी बचा सकते हैं क्योंकि वो दिन रात खेतों में, मिट्टी, जमीन में काम करते हैं, एक IT professional कैसे मैं तो सिर्फ data बचा सकता हूँ, मैं मिट्टी नहीं बचा सकता हूँ, मैं कैसे मिट्टी बचा सकता हूँ, मेरी इसमें क्या भूमी का है मेरी ख्याल से सुन्दरम जैसे लोगों को एक शपत लेनी चाहिए, कि अपसे वो सिर्फ computer का data खाएंगे वो खाने नहीं खाएंगे, अगर वो ये शपत लेते हैं, तो उन्हें इसकी परवा करनी की ज़रुरत नहीं है मुझे नहीं पता कि सुन्दरम की इस जवाब पर क्या प्रतिक्रिया होगी, लेकिन सुन्दरम जो भी हो आप मुझे लिख सकते है अगला सवाल शृती पूछना चाहती है, वो इन दौर से हैं, वो ये कहती हैं कि पहले हम भारती कई क्षेत्रों में अडवांस थे, हम सुसंस्कृत थे, हमारे पास सबसे महान आध्यात्मिक गुरू थे जिन्होंने इस धर्ती पर जनम लिया, लेकिन भारत को अब क्या हो इसके बारे में हम कैसे बात कर रहे हैं, हम सब ये मानते हैं कि धर्ती हमारी माता है, लेकिन अब आखिर हुआ क्या? देखिए, ये धर्ती जो एक ऐसी संस्कृती थी, जिसने मानाव चेतना को मुख्य पहलू बना कर विकास किया था, समय के साथ वो ज्यादा नैतिकवादी हो गई, बजाए चेतन होने के, जब ये नैतिकवादी बन गई, तो उन्होंने ये तय करना शुरू कर दिया, कि क्य अच्छा है और क्या बुरा, तो एक चीज ये होई कि हमने सोचा कि जीवन के सूक्ष में पहलू क्या है, गणेत, खगोल विज्ञान, संगीत में बहुत गहरी सनलिप्थ था, इस तरह हम ऐसे बन गए, इस आध्यात्मिक प्रक्रिया में गहराई से डूब गए, लेकिन हमन लूटना, बलातकार करना और भागना चाहते थे, यही उनका तरीका है, लेकिन जब उन्होंने देखा कि लोग इतने ज्यादा सीधे हैं, तो लुटेरे राजा बन गए, वो एक गंभीर गलती थी, जिसे अब हम सुधारनी की कोशिश कर रहे हैं, और इसलिए शायद हम नह जानते कि इसका क्या महत्व है, मैं उसका कोई विशलेशन नहीं करना चाहता, लेकिन कई चीजों में भारत में एक सबसे लोगप्री शिक्षा एक रण भूमी में दी गई थी, एक ऐसे इंसान, जो एक योद्धा के गुरू हैं, और उन्हें एक दिव्विजीव के रूप में भी देखा जाता है, वो उसे लड़ने के लिए प्रिरित कर रहे हैं, क्योंकि यही समस्या है, अपनी ही नैतिक बखवास में उलजे हुए, वो वो नहीं करेंगे, जो उन्हें उस समय करना चाहिए, अगर आप अपनी जमीन, अपनी इस्त्रियों, अपने बच्चों, अ अगर जरूरत हो, तो उन चीजों की रक्षा करने के लिए, जो आपके लिए कीमती हैं, अब अगर मैं कुछ कहूँ तो, अरे ये कैसे आध्यात्मिक गुरु हैं, क्योंकि आध्यात्मिक गुरु को बस अपने चेहरे पर कब्स जैसा भाव लेकर बैठना होता है, आप ऐसा सीमा पर डटे हुए हैं, ताकि आप और मैं यहाँ चल सकें, जीवन के दूसरे पहलूं के बारे में बात कर सकें, अगर वो वहाँ ना खड़े हूँ, तो मार काट यहां होगी, कहीं और नहीं, हमें ये पता होना चाहिए, लोगों को लगता है कि लड़ाईयां सिर्फ सीमा पर होती हैं, लड़ाई सीमा पर है, क्योंकि जो लोग सीमा पर डटे हैं, वो उन्हें देश के अंदर नहीं आने दे रहे हैं, ये उनके समर्पन, उनकी लगन, उनके त्याग के कारण है कि हम यहाँ बात कर रहे हैं, हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए, सद्रु भोपाल से कल्यान ये सवाल आपसे पूछना चाहते हैं, कि आप दुनिया भर में घूमे हैं, बहुत से देशों, शेहरों में गए हैं, कौन सा इसा एक देश है आपके ख्याल से, जो इस सेव सॉयल, मिट्टी बचाओ, मूव्मेंट के लिए रोल मॉडल बन सकता ह नहीं, वो ये क्यों पूछ रहे हैं, कि कौन बन सकता है? देखिए, भारत के बारे में एक महतुपून चीज ये है कि, आज भी हमारे पास एक बड़ी क्रिशी आबादी है, यानि लोग जो खेती में लगे हैं, मेरे ख्याल से 65 फी सदी से ज्यादा, अगर आप उससे पूरी गतिविद्यों में लगी है, जब ऐसा है, तो मिट्टी को रूपांतरित करना, या मिट्टी को सुधारना, बहुत सी जिंदगियों को बदल सकता है, आज इस बारे में दुनिया में परियाप्त रिसर्च मौजूद है, जो ये दिखाती है, कि मिट्टी में पोशक तत्वों की कमी बहुत सी बीमारियों की वज़य है, जिनसे लोग गुजर रहे हैं, शारिरेक और मानसिक दोनों, मानसिक बीमारियां और माइक्रो न्यूट्रेंट्स की कमी सीधे सीधे आपस में जुड़े हुए हैं, तो जब ऐसा मामला हो, जब सत तरफ ही सदी आबादी उसमें लगी है, तो हम ये क्यों पूछते हैं कि कौन रोल मॉडल बन सकता है, हम ये क्यों नहीं कहते हैं कि चलिए हम रोल मॉडल बनते हैं, अभी कावेरी पुकारे प्रोजेक्ट को UN एजिंसियां धर्ती पर ट्रॉपिकल देशों के लिए एक रोल मॉडल की तरह देख रही हैं, हम इसे पूरे देश में क्यों नहीं कर सकते हैं? चाहे वो शहर हो, या राज, या देश, शहर को कैसे एक बढ़िया जगा बनाएं, ये उनकी चिंता नहीं है, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये सब कुछ पागल देश भक्तों के लिए है, आप और मैं तभी खुशाल हो सकते हैं, अगर देश खुशाल हो, है ना? देश वो सबसे बड़ी इकाई है, जिसके जरीए आप एक आबादी के लिए कुछ कर सकते हैं. वो एक आदर्श है और ये एक हकीकत है, ठीक है? सब्सक्राइब रोहिनी कहती हैं कि आपने हमसे मिस्ट कॉल करने को कहा था, हमने मिस्ट कॉल दिया, आपने हमसे पौधे लगाने को कहा था, हमने लगाया है. क्या बात है, उन्होंने मिस्ट कॉल भी दी थी, मैं उन्हें प्रणाम करता हूँ जी, वो ये पूछ रहे हैं कि अब क्या, मतलब आगे कुछ और भी है, सेव सॉयल के बाद आपके दिमाग में कोई और भी कैमपेन का आइडिया है वही मेरा पहला प्रोजेक्ट है, मैं अब भी उसी प्रोजेक्ट पर लगा हूँ बीच में, चूंकि आप सो रहे थे, मैं आपको दूसरी चीजों से उठा रहा हूँ सद्कुरू आयूश ही पूछ रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो दूसरे ग्रह पर बसने की सोच रहे हैं वो बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं, वो इस दिशा में काम कर रहे हैं या फिर किसी दूसरे ग्रह पर चले जाना लाइड पर चले जाना लाइड एक ग्रह जिसके सिर में अकल है एक ग्रह जिसे हम जानते हैं कि वो बड़िया तरीके से जीवन को बनाए रख सकता है, वो ये ग्रह है ऐसा लगता है कि उन्होंने कुछ 600,000 ग्रह खोजे हैं, ऐसे ही रासायनिक संरचना और चीजों वाले कुछ लाख या एक करोड या एक अरब प्रकाश वर्ष तूर, तो जो लोग इसके लिए वाहन बना रहे हैं, इसके लिए शुप कामना है मैं विज्ञान या खोज के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन अगर आप ये नहीं जानते कि इस ग्रह को ठीक से कैसे रखें, तो किसी दूसरे ग्रह पर जाने का क्या मतलब है वहाँ भी वो यही चीज़ें करेंगे, पहले यहाँ ढंग से रहना सीखिए, यहाँ प्रैक्टिस केजिए और फिर स्वर्ग जाएए, मैं बस यही कह रहा हूँ, हर कोई सोचता है कि वो स्वर्ग जाएंगे और फिर वो आनन्द से रहेंगे, अगर आप स्वर्ग जा रहे हैं कि मैं कोई धार्मिक वेक्ति नहीं हूँ, और नहीं मैं एक आध्यात्मिक साधक हूँ, मैं पक्के तोर पर नास्तिक हूँ, आपको क्या लगता है, मैं भी सांदोलन का हिस्सा बन सकता हूँ, जैसा कि मैंने पहले कहा, चाहे आप नास्तिक हों या आस्तिक, चाहे आप हिंदू हों या मुस्लिम, आप चाहे जिस भी जाती के हों, आप चाहे जो भी और हों, आदमी, औरत, जंगली, जानवर, आप चाहे जो भी हों, क्या आप खाना खा रहे हैं, या आप अपनी नास्ति बहुत बढ़ी है सद्गुरू, थैंक यू, सद्गुरू, अब एक क्विक रापिड फायर राउंड है, आपको बस तीम में से एक ही ऑप्शन को चुनना है, कावेरी कॉलिंग, यूथ एंड टूथ, सेव सॉयल, ये तीन अलग-अलग चीजे नहीं हैं, ये एक ही हैं, बेश सी चीज है, जो आपके दिल के सबस्यादा करीब है, खेती करना, गॉल्फ खेलना या बाइक चलाना, मैं वो करता हूँ, जो उस पल में जरूरी होता है, अगर मुझे कहीं जाना है, तो मैं मोटर साइकल इस्तेमाल करता हूँ, अगर मैं खेलना चाहता हूँ, तो मैं गॉल जाना चाहते हैं ठीक है अगली सवाल पर आते हैं अलग-अलग चीजें करने का अलग-अलग समय होता है तुरू तुरू रापिट फायर का आखरी सवाल है यह सद्गुरू आपके अनुभव में दुनिया के किस हिस्से के वॉलेंटियर्स आपके लिए सबसे आदा समर्पित है भारती है या विदेशी ये बहुत ही महतुपूर्ण सवाले दोस्तों ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपका शो सिर्फ भारत में चलता है तो मैं कहूंगा भारत क्या इससे उन्हें मदद मिलेगी तो एक फॉलो अप सवाल में पूछ लेता हूं इसे पर तमिल या नॉन तमिल ऐसी कोई चीज नहीं है मैं जहां भी जाता हूं लोग रिस्पॉंड करते हैं लेकिन ज्यादा तमिल लोग होते हैं क्योंकि मैंने तमिल नाडू में बहुत ज्यादा समय लगाया है बिल्कुल, बिल्कुल, आपके समय के लिए सद्गुरू बहुत बहुत धन्यवाद अंत में जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे अंतिम संदेश ये है कि आप मिट्टी में होंगे मिट्टी वो जगा है जो मौत से जीवन बना लेती है प्लीज उससे मौत मत पैदा कीजिए सद्गुरू एक बार फिर से आपका धन्यवाद, नमस्कारम यह यह एक मात्र जगा है जहां आप मौत से जीवन बना सकते हैं आप किसी मौत चीज को गड़ा दीजे, जीवन बस फूट कर निकलने लगेगा